हेलो एवरीवन, आज है थर्ड जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vakrangee के बारे में। देखिए सत्रह रुपए का शेयर है Vakrangee का, ढाई परसेंट की तेज़ी हमें कल यहाँ पर देखने को मिली थी। लेकिन Vakrangee में पिछले कुछ क्वार्टर्स में ऐसा हो रहा है जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। बातचीत करेंगे उसको लेकर, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vakrangee सत्रह रुपये का शेयर पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो लगातार गिरावट बनी हुई है और देखा जाए तो कोई उतना बड़ा मूव नहीं है। अठारह रुपये का हाई है और जो लो है वो सोलह रुपये पचहत्तर पैसे का है। तो एक महीने में उतना बड़ा मोमेंटम क्रिएट नहीं हुआ है, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, लेकिन पिछले एक साल में धीरे धीरे करके ये बहुत नीचे गया है। देखने को तो था वो, अगर देखा जाए तो थर्टी एट परसेंट की गिरावट है, लेकिन अगर इसके एक्चुअल हाई प्राइस से कंपेयर करेंगे जो कि फोर्टी फाइव रुपीज़ का था, उससे अगर हम कंपेयर करेंगे तब तो गिरावट सत्तर पचहत्तर परसेंट के आसपास के देखने को मिल रही है। काफ़ी बड़ी गिरावट कह सकते हो यहाँ पर कि देखने को मिली और लगातार गिर रहा है। अभी कोशिश कर रहा है सत्रह रुपये के आसपास एक बेस बनाने का, एक सपोर्ट बनाने का, लेकिन दिक्कत है कंपनी में, डेफिनेटली यहाँ पर दिक्कत है। और सबसे बड़ी दिक्कत है अभी इनके जो लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स आए, वो Vakrangee के जो इनके रिजल्ट्स आए हैं उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी के रेवेन्यू में बहुत बड़ी गिरावट है और प्रॉफिट तो मान लो कि बहुत कम है। इनका रेवेन्यू 77% डाउन हो चुका है, सिर्फ 42, 43 करोड़ का ही इनका रेवेन्यू रहा, जो कि इससे पहले 188 करोड़ हुआ करता था। तो बहुत बड़ी गिरावट है। प्रॉफिट में भी 98% की गिरावट है, जो पह-, जो प्रॉफिट पहले क्वार्टर में 28-29 करोड़ के आसपास हुआ करता था वो अब लाखों में रह चुका है, सिर्फ 43 लाख का ही रहा है यहाँ पर। तो दिक्कत है, काफ़ी बड़ी दिक्कत है। अगर मैं इसको कंपेयर करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना, कितना गिरा है इनका रेवेन्यू, क्योंकि यार इस बार का सिर्फ 43 करोड़ से भी कम का रेवेन्यू रहा, जो इससे पहले दिसंबर क्वार्टर में 243 करोड़ का रेवेन्यू था। तो रेवेन्यू में बहुत बड़ी गिरावट आई। इवन पिछले साल के इसी क्वार्टर में 188 करोड़ का रेवेन्यू था, तो उसके मुकाबले अगर आप देखो तो नंबर बहुत छोटा है, बहुत छोटा है नंबर। और जहां तक इनके प्रॉफिट्स की बात करें तो हालांकि जब इनका रेवेन्यू 245 करोड़ के आसपास का था तो प्रॉफिट सिर्फ 2 लाख का हुआ था। इस बार इनका रेवेन्यू सिर्फ 43 करोड़ का हुआ है, तो इस बार प्रॉफिट हुआ है 43 लाख का, मतलब बढ़ा है। लेकिन पिछले साल से कंपेयर करोगे तब तो गिरावट है 98% की। तो देखा जाए तो रेवेन्यू तो बहुत ज़्यादा गिरावट है, प्रॉफिट में भी काफ़ी बड़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है।
और यार इतना कम रेवेन्यू वाकई में आ, किसी चीज़ में ये समझ नहीं आ रहा है कि इतना कम कैसे हो गया इनका रेवेन्यू। और इनके जो Vakrangee केंद्र है वो जनरली आपको देखने को मिलते हैं छोटे शहरों में, गाँवों में देखने को मिलते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग इस्तेमाल करते हैं Vakrangee केंद्र में जाते हैं अपनी सर्विसेज के लिए, जो खुद से नहीं कर पाते बहुत सारी चीज़ें। ऑनलाइन अगर आप देखो तो टेक्नोलॉजी में काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं, लेकिन अभी भी काफ़ी लोग पीछे हैं वहाँ पर। तो जो सर्विसेज है, चाहे वो सरकारी मतलब जो गवर्नमेंट से जुड़ी हुई कुछ सर्विसेज हो गई या बाकी सर्विसेज हो गई, वो जनरली लोग जाते हैं Vakrangee केंद्र में, उनकी हेल्प लेते हैं और वहीं से करवाते हैं। बड़े शहरों में तो भैया अब लोग खुद से करना शुरू कर चुके हैं, ठीक है। जब सबके पास स्मार्टफोन है लोग खुद से करते हैं, सबके पास इंटरनेट है वो खुद से करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे Vakrangee में तो वॉल्यूम इसका पचास लाख का रहा है, कम हो चुका है। इतना ही नहीं, अगर हम देखें तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे खरीदारी करो, हंड्रेड परसेंट लोग। कंपनी में अगर आप देखोगे तो लास्ट कुछ ट्रांजेक्शन जो थे इंसाइडर्स के 2022 में वो बेकवाली के थे, और तब शेयर प्राइस thirty eight nine thirty eight rupees के आसपास था। इतना ही नहीं, अगर हम डिविडेंड की बात करें तो पिछले साल इसने पाँच पैसे का डिविडेंड पे किया था सितंबर में, इस साल अभी तक पे नहीं किया। मुझे लगता है कि शायद नहीं करेंगे डिविडेंड पे। उसका रीज़न ये है कि जब इसने आपको पिछले साल पाँच पैसे का या फिर उससे पहले दस पैसे का आपको जो डिविडेंड पे किया था, उसकी वजह भी थी कि कंपनी प्रॉफिट में थी। 2021 में कंपनी का जो प्रॉफिट था वो 62 करोड़ का था, 2022 में 109 करोड़ का रहा, 23 में कहाँ पर आ गए, एक करोड़ पर। तो आप देखिए कहाँ कंपनी 100 करोड़ 110 करोड़ का प्रॉफिट करती थी, आज उसका प्रॉफिट एक करोड़ में सिमट के रह गया। और उससे ज़्यादा ख़राब चीज़ रेवेन्यू को लेकर है। कहाँ कंपनी पहले रेवेन्यू जो करती थी 775 करोड़ के आसपास का, आज वो घट रहा है रेवेन्यू इनका, बहुत बड़े पैमाने पर घट रहा है। तो एक दिक्कत की बात ज़रूर है। Vakrangee में अगर हम देखेंगे तो 175 का पी है इसका भी, और ये काफ़ी हाई है। और जहाँ तक इसका सेक्टर पी देखें तो 25-26 का है। कोई भी एनालिस्ट इसलिए खरीदारी करने की बात नहीं कर रहे। शेयर होल्डिंग के बारे में भी अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास 42.60% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास कुछ भी नहीं है, बेच के निकल गए वो लोग यहाँ से। 6.32% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 7.67% है एफ आई के पास। रिटेल और अदर की मिलाकर होल्डिंग बनती है 43.41%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 23.12% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, बाकी की 20.29% जो है वो अदर पार्टीज़ के पास है। देखिए ओवरऑल Vakrangee को लेकर मैं इतना कहूँगा कि जो नंबर्स पिछले एक साल में देखने को मिले हैं, फाइनेंशियल 2023 में देखने को मिले हैं, वो उतने भी ज़्यादा इंकरेजिंग नहीं है। स्पेसिफिकली पिछले दो तीन क्वार्टर के जो रिजल्ट्स हैं वो बिल्कुल भी एंकरेजिंग नहीं है और यही वजह है कि मैं कहूँगा कि यार उतना ज़्यादा भरोसा नहीं बन पा रहा है। देखिए कंपनी डेट फ्री है, ठीक है, डेट फ्री कंपनी है और एक टाइम पर ये वो कंपनी है जो बहुत हाई प्राइस पर ट्रेड हुआ करती थी। अगर हम आप देखेंगे तो एक टाइम पे ये पाँच सौ रुपये का शेयर था, पाँच सौ रुपये का शेयर था, वो भी बहुत कम वक्त में इसने बहुत बड़ी ऊंचाइयाँ छुई थी, लेकिन जब गिरना शुरू हुआ तो एक झटके में गिर गया था। इवन पिछले पाँच साल में अगर आप देखोगे तो 52% की गिरावट है और जब भी इसने बड़ी रफ्तार पकड़ी है उतना ही बड़ा करेक्शन आया, फिर रफ्तार पकड़ी, फिर करेक्शन आया, लेकिन हर बार अगर आप देखो ना तो बीस रुपये के आसपास एक सपोर्ट होता था, अठारह से बीस रुपये के आसपास। देखो कोविड के टाइम पर जब बाजार की हालत इतनी ख़राब थी तब भी अट्ठारह रुपये से इसने बाउंस बैक दिखा दिया था और अभी ये उसको भी तोड़ चुका है। तो जो सारे सपोर्ट लेवल थे पिछले दो सालों के वो सब टूट चुके हैं यहाँ पर। तो अभी मुझे कहीं पर कोई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र नहीं आ रहा है। पहले सपोर्ट थे, अठारह रुपये के आसपास एक सपोर्ट नज़र आता था, लेकिन अब वो भी टूट चुका है। तो यहाँ पर कुछ भी डिसाइसिव कहना मुश्किल है और जिस तरीके इनके रिजल्ट्स आए पिछले कुछ क्वार्टर में वो उतने ज़्यादा एंकरेजिंग भी नहीं लगते हैं कि यहाँ पर इन्वेस्ट किया जा सके। देखिए जब तक Vakrangee में नंबर्स में कोई टर्न अराउंड नहीं होता होता है, जैसे कि क्वार्टरली रिजल्ट्स में जब तक तो कोई अच्छी बात नहीं आती है तब तक मेरे हिसाब से अभी अवॉइड करो, बाहर बैठो और बस तमाशा देखो। जल्दबाजी में ये मत सोचना कि चलो एक टाइम पे साठ रुपये का शेयर था, पचास का शेयर था तो मैं ख़रीद लेता हूँ, मत खरीदना अभी, क्योंकि अभी अगर आप देखो तो भैया हम अभी भी एक बड़े बुल रन में हैं, ठीक है। और जब उसमें ये नहीं भाग रहा है तो जब बुल रन ख़त्म होगा तब क्या होगा ये कहना मुश्किल है अभी के लिए। और नंबर्स अभी उस तरीके का जो कॉन्फिडेंस है वो दे नहीं रहा है। अगर आप नंबर्स भी देखोगे तो भैया बिल्कुल भी एंकरेजिंग करने वाले तो नंबर्स नहीं हैं इनके फिनेंशियल अगर आप देखोगे तो। और जब तक चीज़ें क्लियर नहीं हो जाती है तब तक मेरे हिसाब से यहाँ पर जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। और परफॉर्मेंस वाइज अगर आप देखो तो भैया काफ़ी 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 हद तक कह सकते हैं कि यहाँ पर नंबर्स में गिरावट आई है, चाहे वो प्रॉफिट्स हो चाहे वो रेवेन्यू हो। बाकी मर्ज़ी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vakrangee के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी और भी कंपनियों के ऊपर वीडियो बनाऊँ तो जिस किसी कंपनी के ऊपर आप वीडियो चाहते हो उसका नाम लिखें कमेंट में। अगर ज़्यादा कमेंट आएगी तो उसके बारे में भी हम बातचीत ज़रूर करेंगे। वीडियो को एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.